लेकिन दूसरा है आपका यूई जो जिसने एक बिलियन डॉलर प्रिडिशनलिसी अभी तो ये आपके इस तुक्त इन फ्लोज आ रहे हैं और आपको मालूम है कि आपके जो रिजर्व वो डिकलाइन कर रहे हैं अब 4.3 बिलियन डॉलर पर पहुंगे हैं आपको पेमेंट्स के लिए और पैसे चाहिए होंगे आपने क्या किया है कि इसकी वज़ा से आपने जो अपने ये जो अलसी जोहा रहा है सारा कुछ जो है रोका हुआ है उससे जो है वो स्ट्रीट्स में प्रोटेस्ट हो रहा है मतलब जिन लोगों का समान बाहर पढ़ा हुआ है मतलब डॉक पर पढ़ा हुआ है वो उसमें टेमरिज लग रहा है और वो टेमरिज इस इतने जादा होते जा रहे हैं कि असल प्राइस से जादा टेमरिज इस होते जा रहे हैं तो वो अभी मतलब प्रोटेस्ट करने के लि जो के 19 पीसद डिकलाइम कर गई हैं पिछले साल दिसमबर से और आपकी एक्सपोर्ट जो हैं वो दिसमबर में 17 पीसद डिकलाइम कर गई हैं पिछले साल से तो ये ऐसे ही है कि एक इसी घर के बीच में अगर आपकी इंकम गिरना शुरू हो जाए तो ये जो इनवर्ड आप डॉलर्स आ रहे हैं ये अगर गिरना शुरू हो गए हैं और आप उसको डेक्ट के साथ मतलब आप करजा लेके उसको पूरा करना शुरू करते हैं तो कितनी लिए तक आप करजा लेते रहेंगे तो आपका एक ना एक दिन जो है वो बिलकुल बेंक्रप्सी तो होगी अब मैं अगर इसको इस तरी के से देखूं कि ये जो वज़े इसकी क्या है वज़े इसकी ये एकानुमी जो है वो स्टेंट स्टिल पर आगी हमने आपकी फैक्ट ये तो बड़ी वाली बंद हो गई है चेक्स्टाइल वाले कह रहे हैं पांच से साथ मिलियन लोग जो वो बेरोजगार हो गये उनकी मतलब सैंक्रो जो है फैक्टरियां बंद हो गई है और भी फैक्टरियां बंद हो रही है तो एक जब नेगेटिव ग्रोथ होगी करनी है अब एक एक स्टेटमेंट देती थी डार साब ने बैंक डेपाउजिट के बीच में जिसको उन्होंने बाद में क्लेरिफाई भी लेकिन इनको सोच समझ की ऐसी बाते करनी चाहिए मुझे याद है कि 1998 में मैं हभी बैंक का प्रेजिडन था जब इन्होंने फ्रीज क अब होता है और मैंने दो बैंक्स पे रंस जो हैं वो मेरे वक्तों में हुए मैं मुझे भी कुछ तक्रिवर पचास साल हो गया है एक यूई के बीच में जब गल्प और हुई थी तो उस दिन में हमारे बैंक मैंसिटी बैंक में ता एक बटा तीन हिस्सा जो था ना बैंस करना इन Voldo सब्स communicating सीट Kao थिए लोग आये थे उन्होंने कूछ MA9 उत्यार हो दलेना शुरू करती हमने उसको कैसे हैं हमने का ये लें आपने डम मांगे हैं यह आपके हैं ये लें बाइद़ आप आप कि डॉलर पड़े हैं वो चाहिए तो भी लेकर चले जाएं जब उन्होंने ये देखा कि यार ये तो बिलकुल कि ये अपना ये लोगों को ये डराएं नहीं और ये जो है उनको जो पैसे उनको चाहिए वो आप आप देखेंगे थोड़ी देर में ये सारा ये तोफान है ये थम जाएगा अब चलते हैं इन्फलेशन की तरह आपने देखा होगा कि S.P.I. ये कल लाई है और वो आई है बत्तीस वीसद बे कत्तीस अशार या साथ पांच ये 28 वीसद पे चली गई थी 45 वीसद से गिर के ये 28 पे चली गई थी ये वापस आना शुरू हो गई उपर जाना चली और य जो इन्फलेशन है वो फिर से बढ़ना शुरू हो गई है अभी तो इन्होंने IMF के वो जो कंडिशनालिटीज हैं जिसमें उन्होंने का है कि बिजली की कीमते आप और बढ़ाएं गैस की कीमतों में बहुत ज़्यादा इंक्रीज करें वो तो भी आई नहीं है और उसके ब लमाय फिक्रिया है आम आदमी के लिए जो आम आदमी देख रहा है को आटे की कीमत जो हम लोग छोड़के कहते को तक्रीबन मतलब कंड्रोल तो 55 रुपए किलो थी लेकिन 65 रुपए तक होती थी वो आज 1,560 रुपए जो है वो किलो पे चलिए है और यही हलाद जो है वो हफते डेड़ घंटे की मीटिंग होती थी जिसमें ये फूर प्राइसे वगारा ये कमडिलिटी प्राइसे को हम लोग पूरे पाकिसान में हर प्राविंस में क्या हो रहा था था और उसकी जो एक कोडिलेशन हम करते थे इस पूरे नौ महीनों में इन्होंने उसकी सिर्फ दो बीटिंग हैं किये हैं मैं हर हफते किया करता था इसका मतलब है इनको इस चीज की कुई परवार नहीं है कि आम आजमी पर क्या हो रहा है और मैं आपको बता रहा हूं कि जो डूरिंग डाट बान येर जब मैं था हमारी जो इंटरनल इंफलेशन थी फूर इंफलेशन उसको आलमुस हमने फ्लैट करके रख दिया था आप फिगर्स देखें कि जो मंक्ट मंक्ट फूर्ड इंफलेशन थी वो जीरो थी तो इसलिए ये चाहिए इनको कि ये जनाब ऐसन इकबाल साहब जो इसके इंचार्ज हैं कि वो हर हफते बैठें कोडिनेट करें प्राविं दालें पड़ी हैं इसके पोड्स के ऊपर ये बाकी जो अभी प्यास पढ़ा हुआ है इसको रिलीज करवाएं इससे जो है लोग जो है अभी अंधादा करें रोटी जो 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 बेसिक स्टेपल है वो जो है डेट सब रुपए की कि लो हो गया है इसका मतलब है पंदरा है यह कहां की वो है मतलब शरापन आखरी चीज जो मैं कहूंगा वो है आइम आइम आइफ के साथ इनका भी मौाज़ा जो है वो खटाई में पड़ा हुआ है वो वजह यह दो बड़ी वज़ें एक वज़े यह है कि इन्होंने जो इनको कहा कि भाई हम जो फिस्क्र डेफिसि है और कम हुए है हाला कि रवरियी पंद्रा परसेंट ब्रोक करते हैं लेकिन उनको जाधा ग्रोक करना था और इनका जो एक्सेंस घुख है जाधा तर इनकी डेट सर्विसेंग डेट सर्विसिंग का इनोंने रेट लिया था इंफलेशन का साधे 11 परसेंट डिसकांट रेट और इंफलेशन वो अभी इंफलेशन पहुंच रही है पचीस पे और डिसकांट रेट 16 परसेंट पे फिर रहा है तो वो चीज इनको बिल्कुल इनके एक्सपर बढ़ा रही है और दूसरी जो इनकी नायलाइकी है एनर्जी सेक्टर में एनर्जी सेक्टर में ये 123 बिलियन रुपए हर महीने शाट पॉल आएंगी और उसका वो सर्कुलर डेट बढ़ता जा रहा है और उसमेंसे प्रेशर आ रहा है एनर्जी पे ये दोनों चीज़ें ये चीज़ जो है आइम एफ कह रहा है इसको आपको इस ग्रेट बनाएं अधरवाइस तो आपकी ये तिजारत भी नी चले ये कुछ भी नी चलेगा मैं चाहूंगा कि मजम्मिल ने कुछ कहना दे बिस्मिल्ला रह्मान रहीम मैं शौक्त साब की बात को सर्फ आगे बढ़ाऊंगा और कुछ बाते जो है इसागडार साब की याद डॉलर एक आ रहे हैं और तीन अरब डॉलर एक आ रहे हैं जो शौक्त साब ने भी बात बताई है सौदी अरब और यूएई की वो एक और एक अरब डॉलर बिल है और ये जो हम डोनर्स कांफरेंस की थी उसमें जो बरायरास जिसे बायलेटरल कहते हैं जो दो मुमालिक से आपको पैसे मिलते हैं तीन यूएसे और यूर्पन यूनियन ये मिला के आदा अरब डॉलर भी नहीं होते हैं हमारी जो दिसंबर के महीने की तरसीलात रेमिटेंसिस का नंबर आया है वो दो अरब डॉलर आया है मार्च में ये तीन अरब डॉलर था यानि कि जो हम दोनर् इतने पैसे overseas पाकिस्तानी चार दिन में दे देते हैं चार दिनों में और हमने एक अरब डॉलर महीने का इसमें नुक्सान किया दूसरी बात इसी donors conference से related इन्होंने का जी दस अरब डॉलर मिलें हमें तो साड़े आठ अरब डॉलर अगले तीन महीने में अदा करने हैं जिसमें UAE के roll over रोगे दो अरब डॉलर तो छे अरब डॉलर एक अरब और डॉलर धमने अदा कर दिये पांच अरब डॉलर तो अगले तीन महीने में चाहिए हमें और हमारा जो ज़रे मुबातला के जखायर है वो चार अशारी तीन अरब डॉलर सामने हमारे ये कल स्टेट बेंक के सामने ही बैठे वे तेंब मारकेट वाले इनके सिर्फ साथ सो कंटेनर पोर्ट पर पड़े हुए है कल इन्होंने बताया है कि दस हजार डॉलर का कंटेनर पे पंदरा हजार डॉलर पोर्ट चार्ज़ लग गए डेमरेज और डिटेंशन तो ये कौन पे करेगा और ये पे करने के बाद बेखें आप ये शिपिंग कंपनी को चली जाएगी और वो डॉलर में बाहर भीज़ेगा तो ये एक तो जो शौकस आपने बात की कि ये दरा महंगाई का बोश खत्म हो दूसरा ये बिला वज़ा के बाहर डॉलर ना जाएं तो ये महंगाई दूसरी चीज़ आ रही है तो ओवरॉल मेरा सिर्फ सवाल ये मैं इसागडार साब के लिए छोड़के जा रहा हूं ये जो आपने बुलंदो बादा दावे किये थे हमें ज सामने से मिला किया दस अरफ डॉलर तो ये बहुत ही मुश्किल सुच्वेशन है अगर ये कॉन्फिडेंस रिस्टोर नहीं किया है इन्होंने महीशत का तो महीशत को मैं एक तरह किसे कहूंगा कि ताला लग जाएगा लॉक्डाउन लग जाएगा बहुत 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 लेके आप पिर नौ इशारिया साथ बिलियंगे ये बात करें उसके बीच में जो मेरे एस्टिमेट हैं वो आठ सवाट जो है ना मतलब वो तो मृटी लैटरल्स के हैं और कुछ और जो जो आपके मुल्क हैं उन्होंने भी आपको लोनी जीन है तो मेरे चाल में जो आपके जो सुरे ग्रांट्स है ना वो अमरीका से मिलेंगे आपको जपान भी ग्रांट देता है अमरीका भी ग्रांट देता है और कुई मेरे खाल में अगर साथ ये लिगा वगारा ने क्यों ग्रांट जो आपको तमी 400 500 बिलियंग से जादा नहीं वाफी सारे लोन्स है कि अजिए बात यह कि कल आतिफ मिया एक बहुत बड़ एकॉनिमस्त है दुनिया के और वो हमारे पाकिस्तानी है उन्हें का जिए आप तो डिफॉर्ट को कर सुखें लेकिन वो जिसको आप टेक्निकल डिफॉर्ट कहते हैं क्योंकि जब आपने एलसी हैं जो हैं खोल दी और जब लोगों की ये टिक्टे हैं जो एरलाइन की ए उन्होंने खर्च कर दी और आप ने पैसे नहीं किसम से और जिसे तो आप ने अपनी ओवर्ड कर दिया वो एक टेक्निकल डिफॉर्ट जो दूसरा जो डिफॉल्ट की आप बात कर रहे हैं वो जिसको कहते हैं अपने लोन्स जो हैं उसके उपर आपने पेमिट नहीं की वो नहीं हुआ और मैं तो यह बिल्कुल नहीं चाहूंगा कि हम उसको डिफॉल्ट में जाएंगे वो मेरे खाल में हम इस वक्त वो नहीं कर और मुझे यकीन है कि यह और कुछ नहीं तो इंपोर्स और कम करके उस डिफॉल्ट में जाएंगे और नहीं ही जाना चाहिए लेकिन यह कोशिश पूरी कर रहे हैं उस तरफ जाने की जो हरकात हैं इनकी नहीं मतलब है किसम से अन जाने में कोशिश कर रहे हैं लेकिन मेरा अपना जो आपने सवाल पूछा उसका डिरेक्ट सवाल है कि अब उस डिफॉल्ट में अभी तक हम नहींगे और हमें जाना भी नहीं चाहिए तो यार आतिव निया अगर कह सकता है वो तो प्रिंस्टिन का प्रोफेसर है यार मैं तो बिल्कुल आम साथ नहीं है बिल्कुल आपने बहुत अच्छा सवाल किया यह सारी दुनिया हमारे से कूछ रही है और कहरे यह कि आप तो सारों को कृटिसाइज करते रहते हैं आप तो बताएं आपके पार इस मुझी मसायल का हल है तो मैं आपको यह बताना चाहता हूं बिल्कुल हल है और दो तीन दिन के बीच में हम यह अन्वील करेंगे पूरे आपके मीडिया के सामने कि हम क्या कर रहेंगे और क्या हम कर सकते हैं हम तो इनको भी मश्वरा दे देंगे भाई यह करो और तो इसलिए यह नहीं है कि इसमें से हम निकल नहीं सकते बिल्कुल निकल सकते जी बिल्कुल आप बिल्कुल सभी बात कर रहे हैं मैंने इसलिए आपको अर्स किया कि अगले इसी जो जो हफ्ता आ रहा है इसी के दौरान ही हम देंगे और मश्वरे देंगे हालां कि उसक्त हमारी हकूमत नहीं होगी लेकिन हम इस हकूमत को भी मश्वरा देंगे कि ये चीज़ें ऐसे करें जी मेरे क्याल में देखें ये एक और बहुत बड़ी बात है मुझे आप बताएं कौन सा पॉलिटीशन बाकिसान में गुजरा है जिसने अपनी हकूमतों को तैलील कर दिया जबके उसको जुरूरत नहीं और हमरान खान कहता रहा है भी जब से ये एपरिल से जिया है कि इस पूरी क्राइसिस का जो एक हल है वो यह है एलेक्शन करवाएं फ्रेश मैंडेट लें और उसके बाद जो एक दफ़ा पुलिटिकल सर्टिनिटी आ जाए तो आप एकॉनिमी को स्टेबलाइस करें उसने वो करके दिखा दिया उसने दो अपनी जो हैं आप एक कर दिया और इन्शाला चन्दिनों में वो केपी को भी तैलील कर देगा तो उसने तो जिसको कहते हैं ना फ्रांट फूट को खेल के यह कहा है कि अलेक्शन होने चाहिए और इन्शाला आप एलेक्शन होंगे इसलिए है कि देखें आपका इस वक्त जब आप सप्लाई डिमांड को कंट्रोल कर लेते हैं बैंकों के थूप आप बैंक्स को कहते हैं बाइजान जितने आपके वाल डॉलर आएंगे उतने की आप एलसीयां खोलें उतना उतने खर्च करें तो वो कंट्रोल हो जाता है कि यह वो है दो सो अठाइस रुपया है कि लेकिन इस वक्त जो मार्केट के बीश में है दो सो 65, 260, 270 लोगों को पैसे मिल रहे हैं वो क्यूं कि वो हवाला है वो हमारे लिए जहर है वो इसलिए जहर है कि वो अब वो उसकी वज़ा से रिमिटन्स जो हैं जो आम आप जो वर बेज़ता है और उसको आठ हजार रुपया जो है हवाले से ज्यादा मिलता है वो तो यार वरकर है ना वो तो उदर से बेज़ेगा इसलिए आप देख रहे हैं कि यह रिमिटन्स जीची जा रही है यह इसी आए में भी जो लगा रहा है कि यह दो रेट्स ना होने दें नहीं कि 265 पर जाकर रुप हो सकता है उससे पहले भी रुपना शुरू हो जाए लेकिन 227 जो 228 रेट नहीं है इस वाक तो उस पर डॉलर नहीं मिल रहा कि यह देखे यह वो चीज़े हैं जिसको देखा जा सकता है इसके बीच में वो भी हैं कि जो जिसको आप कहते हैं कि प्रिवलिस किसम की इंपोर्ट मतलब यह कि कि आप ऐसा चीजिए हैं जो है कि डॉक फूल मंगवा रहे हैं इसका मंगवा रहे हैं तो इसके पर यह देखा जा सकता है कि यह चीज़ें जो हैं यह हमें इसको पर लिमिनेशन लगाई जाएं यह नहां लेकिन मैं आपको सिर्भ इतना कहना चाहतब कि अभी ये चंद दि करते और इस किसम की चीज़ें को पर अब जब आ जाते हैं तो वो काउंटर प्रोडेक्टिव होना शुरू हो जाते हैं क्योंकि अवाम का इतमाद जो है और उठ जाता है आप मुझे बताएं ना कि जो पिछले हमारे जो थे जो अद्वार का उसमें इतनी हमने जा कि इस किसम में डाल के और अपके करें अखवानी हमने उसको उसकी जो बेसिक जो प्रॉब्लम था उसको टैकल किया हमने यह नहीं कहा कि जराब आप इतना फरीज हो गया और यह फ्रीज हो गया इसलिए मेरा जवाब आपको यह होगा यह अगर कोई लोग जाते हैं अपना प्रीदे के आप जरूर इसको देते हैं आप उसकी लिमिटेशन करें एक साल में एक दफा जा सकते हो या इसके समकी चीजे जरूर करें लेकिन इसके भरोसा ना करें ये चीजें जो हैं ये फंडामेंटल नहीं हैं अगर ये चीजें आपके पास लोगों का डॉलर ही नहीं है तो अच्छा आप कंप्रीयां जो यहां की कंप्रियों बंद हो रही हैं वो बंद करें हो कहरे हैं यार हमें अभी हमें रॉम्मिटीरिल ही नहीं मिर रहा अब एक बहुत बड़ा क्राइस एक और आ जाएगा वह है या आपके पास साथ मिलियन बेल्स अभी इस दफा होई है अगर आप जब लेके आएंगे तो उसके उसके लिए पैसे चाहिए जब पैसे नहीं होंगे तो आपकी टेक्स्राइट बंद होना शुरू हो जाहर है वह तो साथ मिलियन जो आपको पास है उसी पर चलेंगे औ और भी दबाईयां हैं अद्वियात हैं बाकी चीज़ें अब जो लोग कह रहे हैं जो उग्रा को मार्केटिंग कपनी ने खत लिखा है कल उन्हेंने का जिनाब ये तेल की शौटेज हो जाएगे तो कि तेल वक्त पे नहीं आ रहा और ये यहीं चीज और चीजों में आए कैमिकल्स में आएगे सारे जी को अब करें जी थैंक यू बरी मच्ट अजी और आपके सामने तो मैं हम बात करें कि जो पिछले साल से पहले तो ये है कि जो हुंदी हवाला जो है ये काफी हद तक खतम हो गया था लेकिन अभी भी हो रहा था ये ये आपना समझें कि आपका जो हुंदी हवाला खतम हो गया था जब हम 31 बिलियन डॉलर की रिमिटन्स पर इस रहे थे मेरा अपना अंदाजा है कि 8 से 10 बिलियन डॉलर अभी भी हुंदी हवाला से आता था जो कि हमारी ये ट्रेड वाले जो इस्तमाल करते हैं ये अंडर र एस्तिमेट किसे ने लगाया कि हमारी इस साल शाय चार बिलियन शॉट हो जाएं मेरा नहीं क्याल मेरा खाल में जो आपके रिमिटन्स पर चार बिलियन से जादा गिरेंगे जितनी गिरती जा रही हैं वो हवाले में चलिए जा रही है